अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, Taste Ka Khazana में आप सबका स्वागत है। तो आज हम बना रहे हैं Arbi ke patte ki pakodi. तो चलिए अब शुरू करते हैं हम। तो हमने ये लिया है 10 से 15 पत्ते हैं हमारे। तो हमने इसे अच्छे से धुल कर इसे जो है इसका पानी सुखा लिया है। और अब ये जो है इसकी जो मोटे नसें होती हैं इसे हम काट देंगे। इस इनका मोटी नसों को काटना भी ज़रूरी होता है, ये जो है गले में लगती हैं तो इसे काट देंगे तो ये हमारे गले में नहीं लगेंगी। तो इसी तरह से हमें ये जितने भी मोटे दिख रही हैं सबको हम काट देंगे। तो हम इस तरह से सब पत्तों को इसी तरह से हम इसकी नसें काट देंगे। और हम जो है हम बेलन से भी नहीं बेलेंगे, बिना बेलन के भी हम इसी तरह इसको जो है बहुत ही अच्छे तरीके से हम इसे बनाएंगे। तो हमने सबको अच्छी तरह से इसी ये देखिए इसी तरह से हमें सब पत्तों को जो है कर लेना है। और ये हमने लिया है उड़द की दाल है, ये है चने की दाल और ये है चावल, हमने रात में ही इसे भिगा दिया था। और ये है अजवाइन। और हमने लिया है ये लहसुन है, ये है 10 से 12 हरी मिर्च और 2 टुकड़ा अदरक का। ये 1 चम्मच जीरा है और ये 2 बड़ी इलायची है, 10 से 12 काली मिर्च के दाने हैं और 1 चम्मच हींग है। इन सबको हम उसके दाल के साथ पीस लेंगे। और ये है आच अचार का मसाला। आप नींबू भी डाल सकते हैं, आमचूर भी डाल सकते हैं। और हमने कुछ पत्ते उसके लिए पुदीना के पत्ते और ये थोड़ा सा जो हमने लिया है सफ़ेद तिल, ये फ्राई करेंगे इससे। तो हमने दाल को पीस लिया है। और अब इसमें हम ये चटनी डालेंगे। ये जो हरी मिर्च, लहसुन, अदरक, जीरा, हींग सबको हम अच्छी तरह से हमने पीस लिया है। और अब इसमें हम ये अचार का मसाला डाल दे रहे हैं। और ये अजवाइन को हम हाथों से इस तरह से क्रश करके डालेंगे, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। 1 चम्मच हमने हल्दी डाला, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1 चम्मच धनिया पाउडर और 1 चम्मच हमने इसमें गरम मसाला डाल दिया। और स्वाद अनुसार आप नमक डालें, हमने 1 चम्मच नमक डाला है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
इस बैटर को हम जो है बहुत ज़्यादा पतला नहीं करेंगे, बस इसी तरह से इतना ही रहने देंगे ताकि ये पत्तों पे अच्छे से लग जाए। तो इन पत्तों पे अब हम जो है इस दाल को लगाएंगे। तो इन पत्तों को जो है इस तरह से उल्टा बिछाना है, पीछे साइड से हम बिछाएंगे तो इस पे जो है दाल अच्छे से लग जाती हैं, आगे साइड से ये नहीं लगेंगी, फिसलती हैं। तो इसी तरह से हम जो है पूरे पत्ते पर हम दाल को अच्छे से लगा देंगे। जब एक पत्ते पे लग जाए तो हम दूसरा पत्ता इस पे बिछा देंगे। तो फिर हम तीसरा पत्ता इसी तरह से हमने पत्तों के साथ लेयर रखे हैं और हम जो है अब इस पे खूब अच्छे से दाल लगा देंगे पूरे पत्ते पर। और अब इसको हम साइड से इस तरह से मोड़ देंगे और इस पे भी हम थोड़ा सा दाल लगाएंगे। दूसरे साइड से भी हम इसी तरह से मोड़ लेंगे, उस पर भी हम दाल लगाएंगे थोड़ा सा। फिर ऊपर साइड से इस तरह से इसे हल्के हाथों से हम दबाएंगे और धीरे धीरे इसे जो है हम रोल करते हुए ले आएंगे नीचे साइड। तो ये देखिए इसी तरह से हमें ये आराम से इस तरह से थोड़ा इसे टाइट लपेटना पड़ता है ताकि ये जो है खुले ना। बस ये अच्छे से ये देखिए कितना अच्छा से ये जो है बन गया है ये। और इसी तरह से हमने दूसरा भी तैयार कर लिया है। तो हमने इसके दो रोल तैयार किए हैं। इसके दोनों पीछे साइड में हम थोड़ा-थोड़ा सा इसमें दाल लगा देंगे। अब हम इसे स्टीम करेंगे। तो हमने एक बड़ा बर्तन में पानी लिया, इसमें हल्का सा इस बर्तन में तेल लगाया है इस छन्नी में, इसमें ढक करके हम इसे रख देंगे पंद्रह मिनट के लिए उबलने के लिए। तो ये देखिए ये उबल चुका है बहुत अच्छे से, ये पूरा अंदर तक ये पक चुका है। और ये देख रहे हैं इसके ये जो है कितना अच्छा से ये बना है। तो हमने सबको पतले स्लाइस में काट लिया है और हमने पैन में तेल गर्म किया है। इसमें हम जो है ज़ीरे का तड़का लगाएंगे और थोड़ा सा हम इस पर सफ़ेद तिल भी डालेंगे।
और अब हम जो है सबको अच्छे से इसमें रख देंगे और जो है एक साइड से जब पक जाए तो दूसरे साइड भी हम इसे फ्राई कर लेंगे। इस तरह से सबको पलट देंगे। तो अब ये जो है पक, दोनों तरफ से पक गई हैं। ये देखिए बहुत अच्छे से ये बनी हैं। तो फ्रेंड्स, हमारी ये डिश बिल्कुल बन कर के तैयार हो चुकी है। ये बहुत ही टेस्टी बनी है, बहुत ही लाजवाब बनी है। तो आप सबको हमारी ये डिश कैसी लगी है? अगर हमारी ये रेसिपी आप सबको पसंद आई है तो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।